मैं सभी का सागत करता हूं फिजीज गाया निकेशनेक चैनल पर बहुत सरे स्टुडेन के कॉमेंट है कि सर आप लोग पुने मंबई या नागपूर देसे बड़े-बड़े सीटेके जो कॉलेजे से इसके बार में रिवी देते हो क्या गौवर्मेंट कॉलेज का रिवी ने चाहता हूं और रिवी देना चाहता हूं यह कॉलेज बैटा गौवर्मेंट कॉलेज ऑफ इंजिनिंग अरंगबाद जी सी ए कहते हैं रेलवे स्टेशन ब्रोड पर हैं यह सी बोड के पास है रेलवे स्टेशन से और जो बस्ट आफ है इससे बहुत दूर नहीं है मतलब आ कॉलेज बैटा मैं खुद विजिट करके आया हूं क्योंकि मैं यहां पर खुद आवरंगबाद में रहता हूं तो चलो बच्चों बात करते हैं आज कॉलेज रिवी में ब्रांचेस कटाफ प्लेस्मेंट सीट्स और फिस के बारे मैं यह बेस्ट आफ इंजिनिंग कॉलेज में बता रहा हूं मैं तो चलो बच्चों हम लोग आपकी लिए और बी अच्छे यहां पर होता है जैसे निर जैसा कोर्स है या एट नाइंट की बच्चे तैयरी कर रहे हैं उनके लिए अलग-अलग कोर्स है आप लोग यहां पर प्लेश्टोर पर जाके दाउन आपको डा और उसमें बहुत सारी ग्रूप आपको मिलेंगे अलग-अलग टीचर से मतलब यहां पर आपकी लिए जो टीचर से एक्स्प्रियंस होल्डर है इससे आपको बहुत नॉलेज मिलने वाल बच्टा इसमें हम लोग अनलिमिटेड डौट किले करते हैं लाही शेशन में इंट इसमें हम लोग ने क्या अप्लिकेशन बेस जो होता है उसमें टाइम बहुत पंजिमिम होता है तो कुछ टेक्निक निकालते हैं और इस टेक्निक से आप लोगों के सामने प्रेजेंट करते ताकि कोई भी कॉश्चन को कम समय में कैसे सवाल करना चाहिए इसके उपर हम लोग अभी प्लेश्टोर पे जाकी आपको डाउनलोड करना चाहिए और अपने दोस्तों को रिलेटिव होंगे जो भी आपके आसपास क्लास 8,19,11,12 में पढ़ने वाले जितने भी स्टुटेट हैं उनको बताना चाहिए और इसका प्री और क्वाइदा लेना चाहिए हम लोग यहां पर हमेशा आपके लिए जो भी चीज़े इसी प्री में हो प्रोवाइड करने के कोशिश करते हैं तो आप लोग बिल्कुल जाईए और वहां पर जो भी आपको को जॉइन करना है अलग-अलग कोर्से से और MST CT के लिए मैं दिने से नहीं हूं सोईन सरे बहुत सरे फेमस टीचर से बाइलोजी के लिए बाइलोजी मुदासर भी है तो चलो बच्चों कॉलेज का रिवी देता गौवर्मेंट कॉलेज आप इंगिजिन में अवरंबाद ये कॉलेज है देख सकते में बेटा बेस्ट कॉलेज है और ये अवरंबाद के हर्ट आप सीटे मे करते हैं इस क्वालज में पड़ते हैं और यहां पर कम खर्चे में आप लोग ऑउरंबाद में रहे कि क्या नहीं बेटा मैं बता दूआ अगर आप लोग ऑउरंबाद में अच्छी तरह से परो जे और यहां पर उनिसीटी है डाक्टर वाबस सब अमिटकर उनिसीटी वहा यहां पे यह रैंकिंग 95 वेटा येर आप इस्टैबलेशन 1960 का है बहुत बुराना कॉलेजी वेटा ये उनिसिटी में आता है डॉक्टर बागा से भंबिटकर उनिसिटी और ये अटनोमस कॉलेज है ठीक है मतलब बहुत पुराना कॉलेज और बहुत ही अच्छा है मैं से मेकनिक इंजिरिंग साथ है ठीक है आईटी के लिए भी है ये सीट से बेटा 2020 की हिसाब से जो हम लोगों ने डेटा कलेक किया वेटा वो सिविल इंजिरिंग के लिए जनरल उपडिके लिए 91.70 इतने आपको परसंटे लगेंगे तो आपको सिविल ब्रांच मिल सकते है जनरल एस्टी के लिए बेटा 82.95 ये परसंटेल रहे तो सिविल ब्रांच मिल सकते है जनरल एस्टी के लिए इस कॉलेज में 71.00 इस्टी के लिए कम परसंटेल लगते है कोई भी कॉलेज हो ओपन से और अधर काटेगीरी से सबसे कम मात लगते है एंटीटु के लिए 90.63 इ लगते है एंटीवन के लिए 93.31 लगते है एंटीटु के लिए 95.38 इसने परसंटेल लगने वाल है नेक्स्ट बेटा आपके लिए आईटी के लिए वो इनफर्मेशन नहीं इए इसने इसने बेटा ठीक्या इनफर्मेशन टेकनलोगी वह आपे जनरल उपन के लिए 96.04 है जनरल एस्टी के लिए 92.72 है जनरल एस्टी के लिए 72.72 है जनरल एस्टी के लिए 95.56 लगने वाले एलेक्ट्रिकल इंजिन के लिए 91.44 मुझे लगता है कि आप लोग परसंटेल से उपर डिपेंड ना रखते हुए रैंक वाई समझ ले क्यूंकि रैंक बहुत इंपोर्ट जनरल एस्टी के लिए 87.97 जनरल एस्टी के लिए 28 परसंटााल उनली 28 00 le सोच सकते बच्चों बहुत काम हों गैंत और वीजे के लिए बैटा है आपे 93.28 परसंटेल, मैकनिकल इंजिन memoir 92.57 जनरल एस्टी बैटा 85.21 है जनरल एश्टे के लिए यहाँ पे 26.6 जिवह है, एंटी 2 के लिए 88.46 है, फीस येरली बेटा यहाँ पे अराउंड ली एक लाख लगती है आपको लिए, ठीक है, प्लेस्मेंट बेटा दो आजार मिल बिस के इसाब से, यहाँ पे यहाँ पैकेज अराउंड 10 लाग, देखो यह जो पैकेज बेटा यह कम जादा होते रहता, यह बच्चे बोलती कि सर मुझे इतना मिलता है, वो अलग-अलग साल में अलग-अलग मिलता है, और करीब-करीब जो डेटा हम लोगों को मिलता है, उसके पर से बंदा है, अवरेज पैकेज 3 या 4 लाक मिलता है, और यहाँ पर सबसे में कम खर्चे में कॉलिज में, आप लोग करवा सकते हो आपका future break, और कम खर्चे में, प्राप्लम क्या वेटा, जो बच्चे को अगर आपको पुना में अच्छा कॉलेज नहीं मिल रहा है, मतलब जो जो अच्छे कॉलेज है, कॉलेज नहीं मिल रहा है, तो मैं चाहता को उन बच्चे ने इस college में बाखला लेना चाहिए औरंगबाद में भी एक अच्छी city है इंडिश्टी यह अच्छी है वेटा उसके बाद में कम खर्चे में काम चलता है तो औरंगबाद में यहाँ पे जो धिंगोली परवनी जानना बीड नांदेड लातूर उसमान इतने जो city मतलब 8 मराकवड़े में total 8 अंडिश्टिक आते हैं इनके लिए ये फीचर ब्राइट के लिए अच्छा पाले जाए साथ में बच्चों विदर में भी जैसे बुल्डाना नंजिक आता है आपको पता होना चाहिए वासिम नंजिक आता है अकोला यह भी लोग यह के लिए requirement होते है कि PhD होना चाहिए जैसे कुछ college में क्या होता है कि आपके PhD ने रही तो भी first year पढ़ाने में आपको अलाओ करते हैं लेकिन यह government college होने के कारण जो श्टाफ होता है बैटा जो government इनका एप्रोल करता है तो वह बहुत कॉलिफाई लेना पड़ता है तो इसलिए एक बार जरूर आप लोग विजिट करिए इस college को देख लिजिए कि कैसा college क्या है और आपको क्या क्या फैसिलिट फर मोस्ट सच वुडियों चाहते हो तो इस चैनल को सब्क्राइब करके रखे और हम लोग telegram group भी होता है आप लोगों को description box में प्रोज़ करें वेबसाइट भी हमारी website पर हम लोग बहुत सारी information देते बैटा एक्जाम लेते हैं mock test लेते हैं इतने सारे exam लेते हैं एक लिए